29 जुलाई 2020 को भारत सरकार 34 वर्षों के अंतराल के बाद एक नई रश्ट्रिय शिक्षा नीती लेकर आई उद्देश्य था नई पीड़ी को नई सदी की मांग के अनुरूप योग्य बनाना ये पॉलिसी 21 सदी के नवजवानों की सोच उनकी जरुरतें उनकी आशाओं अपेक्षाओं और आकांशाओं को देखते हुए बनाने का व्यापक प्रयास हुआ है रश्ट्रिय शिक्षा नीती में ऑनलाइन शिक्षा को प्राधमिक्ता और प्रोचसाहन दोनों दिया गया है जिसके सभल परिणाम कोरोना महमारी के दौरान भी सामने आए PME विद्या कारिक्रम के अंतरगत ऑनलाइन, टेलेविजन एवं कम्यूनिटी रेडियो के माध्यम से पढ़ना लिखना चालू रहा One Nation One Digital Platform से प्रेरित डीक्षा में स्कूल पाठिक्रम पर आधारित 1,85,000 से अधिक E-Content 32 भाशाओं में उपलग्द किये गए एक वर्ष में इस प्लैट्फॉर्म पर हिट्स की संख्या 200 करोड से बढ़कर 2300 करोड हो गई है JEE और NEET की ऑनलाइन परिक्षाएं भी हुई जिससे किसी विद्यार्थी का कोई सत्र व्यर्थ नहीं होने दिया गया अब अभी नए सिस्टम आ गया है ऑनलाइन क्लासे सोने लगी है तो जब हम स्कूल नहीं जा पा रहे थे अब हम वो घर से पढ़ सकते हैं UGC ने ऑनलाइन शिक्षण के नए दिशा निर्देश जारी किये ऑनलाइन कारिक्रमों की संख्या अब 37 से बढ़कर 216 और संस्थाओं की संख्या 7 से बढ़कर अब 41 हो गई है ओनलाइन शिक्षण के लिए निर्मित स्वयम M.O.O.C.'s Portal जिस पर वर्तमान में 814 डिग्री और डिप्लोमा कोर्स उपलब्द है गत वर्ष में 54 लाग छात्रों ने उस पर इन्रोल्मेंट कराया इस नई नीती से भारत में पढ़ने आए बितेशी बच्चों को भी हमारी सुद्रण व्यवस्था का लाभ मिला है एक तरफ निष्ठा के अंतरगत लगभग 24 लाख प्रारंभिक स्तर के शिक्षकों को प्रशिक्षत किया गया है तो गत एक वर्ष में स्किल डिवेलपमेंट मत्राले द्वारा एक लाख स्वास्ते कर्मचारियों को भी प्रशिक्षत किया राश्ट्रिय शिक्षा नीती के अंतरगत सार्थत की रचना हुई जो स्कूली शिक्षा में राष्ट्रिय शिक्षा नीती के सुचारू क्रियान वयन के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव एक्षन प्लान है। इसी नीती त्वारा राष्ट्रिय अभियान निपोण भारत की भी शुरुआत की गई। जिसका लक्ष बच्चों को समझ के साथ पढ़ने और बुनियादी गणना की क्षमता को खेल-खेल में विक्सित करना है। स्कूल बैग के वजन और होम वर्क को कम करने के लिए दिशा निर्देश दिये गई। और बच्चों की मानसिक स्वास्तिय और तनाव से संबंधित समस्याओं का समाधान करने के लिए मनुदरपन पोर्टल और हेल्प लाइन नंबर भी लॉंच किया गया है। राश्ट्रिय शिक्षा नीती में कक्षा 6 से ही कोडिंग, डेटा साइंस, फाइनाशल लिटरसी और हैंडी क्राफ्ट के वोकेशनल कोर्सेज को भी शामिल किया गया है। और कक्षा 10 वी और 12 वी के लिए CBSE द्वारा कॉंपिटेंजी बेस्ड एक्जैम्स की चरण बद्ध तरीके से शुरुवात की कई है। गत एक वर्ष में उच्च शिक्षा संस्थाओं ने कोविट संबंधी अनेकों शोध अनुसंधान किये और हमारे कई संस्थानों की ग्लोबल रैंकिंग में सुधार हुआ है। एक तरफ जहां राष्ट्रिय शिक्षा नीती भारत के शिक्षार्थियों को विश्व से जोड़ती है तो वहीं दूसरी तरफ उनमें एक भारत श्रिष्ठ भारत की अवधारणा को भी सशक्त करती है। नए भारत की आत्मा को प्रात्मिक्ता देती और हमारी जुवाओं को 21 सदी में अपनी पहचान बनाने के लिए तैयार कर रही है नए शिक्षा नीती।